तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले दो इंपॉर्टेंट बातें आज मैं आपसे शेयर करना चाहता हूं। सबसे पहले जनवरी 2022 मंथली मैराथन गिवअवे के सभी विनर्स का गिफ्ट मैंने शिप कर दिया है और शिपिंग डिटेल्स, ट्रैकिंग आईडी भी मैंने आपको मेल कर दिया है। आप प्लीज़ अपना मेल एक बार चेक कर लीजिए। और दोस्तों, गिफ्ट मिलने के बाद गिफ्ट आपको कैसा लगा ये भी मुझसे ज़रूर शेयर कीजिएगा। और दूसरी बात जो है दोस्तों, मेरे किसी भी वीडियो में जब भी आप कमेंट करते हैं तो शायद आपने ये नोटिस किए होंगे, आपके कमेंट के रिप्लाई में ओल्ड कॉइन कंपनी या फिर कॉल मी करके एक नंबर के साथ, मोबाइल नंबर के साथ एक रिप्लाई आता है। तो दोस्तों, उस नंबर पे आप कॉल कभी भी मत मत कीजिएगा, क्योंकि दोस्तों आप अगर कॉल करेंगे तो ये कहेंगे कि मैं आपका कॉइन और नोट सेल करवा दूंगा, बिकवा दूंगा और उसके बदले में रजिस्ट्रेशन फ़ी या फिर जीएसटी या फिर किसी भी तरीके से ये आपसे पैसे मांगेंगे। तो दोस्तों, ये सारे ही फ्रॉड है, इनसे बच के बच के रहिए और सावधान रहिए। और दोस्तों, कल के वीडियो में मैंने एक रुपये 2004 कॉइन के बारे में वीडियो बनाया था। ये वीडियो बहुत सारे व्यूअर्स को पसंद आया है। अगर आपने उस वीडियो को अभी तक नहीं देखा है तो उस वीडियो को एक बार ज़रूर देख लीजिए। और दोस्तों, आज के वीडियो में हम एक और रेयर और स्केयर कैटेगरी के 1 Rupee Coin के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो में एंड तक मेरे साथ बने रहिए। मैं हूं दीप और आप देख रहे हैं आपका अपना पसंदीदा न्यूमिस्मेटिक चैनल Numispage. चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि कॉइन्स और नोट्स से रिलेटेड ऐसा ही वीडियो, ऐसा ही कंटेंट मैं आपके लिए अपलोड करता रहता हूं और आगे भी अपलोड करता रहूँगा। तो दोस्तों, आइए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे सर्कुलेशन में इशू हुआ एक रुपया क्रॉस कॉइन के बारे में। जानेंगे कौन कौन सी मिंट से ऐसे एक रुपया क्रॉस कॉइन इशू किया गया था, कौन सा मिंट का कॉइन है सबसे रेयर और कौन सी ईयर में इशू हुआ एक रुपया क्रॉस कॉइन आज की डेट में सबसे कीमती है। तो दोस्तों, आइए कॉइन बुक से देख लेते हैं इस एक रुपये क्रॉस कॉइन के बारे में पूरा डिटेल्स। तो दोस्तों, मैंने लिया है कॉइन बुक और बुक में आप देख सकते हैं एक रुपये क्रॉस कॉइन के रिवर्स साइड और ओवर साइड दोनों साइड का फोटो दिया गया है। ओवर साइड में है अशोका लायन कैपिटल, उसके साथ वैल्यू, अशोका लायन कैपिटल उसके साथ वैल्यू। ओवर साइड में ईयर भी है, लेकिन यहाँ पर ईयर मेंशन बुक में नहीं किया गया है, लेकिन कोई बात नहीं। और रिवर्स साइड में है cross unity in diversity, cross unity in diversity. इस कॉइन को यूनिटी इन डाइवर्सिटी कॉइन भी कहा जाता है। और दोस्तों, इस कॉइन का जो 2004 से 2006 तक, 2004 से 2006 तक क्रॉस वाला एक रुपया इशू किया गया था जनरल सर्कुलेशन में। मेटल है स्टेनलेस स्टील, वेट है 4.85 ग्राम इस कॉइन का वेट, और साइज है, डायमीटर है इस कॉइन का 25 mm। और दोस्तों, इस कॉइन का देखिए 2004 सिर्फ बॉम्बे मिंट से इशू किया गया था। 2004 क्रॉस कॉइन, एक रुपया क्रॉस कॉइन 2004 सिर्फ बॉम्बे मिंट से इशू किया गया था। रेयरिटी देखिए, रेयर कैटेगरी में आता है। 2004 एक रुपया cross coin Bombay mint rare category में आता है। उसका प्राइस आप देखिए, एक्स्ट्रा फाइन और यूएनसी कंडीशन में बुक में प्राइस दिया गया है, लेकिन फाइन और वेरी फाइन कंडीशन में प्राइस नहीं दिया गया है। तो एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में 2004 एक रुपया Bombay mint cross coin extra fine condition में हंड्रेड रुपीज़ और यूएनसी कंडीशन में थ्री हंड्रेड रुपीज़। 2005 का कॉइन देखिए, 2005 एक रुपया क्रॉस कॉइन बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा, हमारे भारत के चारों मिंट से ही 2005 एक रुपया क्रॉस कॉइन बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा, ये चारों मिंट से ही इशू किया गया था। और चारों ही मिंट का कॉइन आज की डेट में कॉमन कैटेगरी में आता है। रेयरिटी में देखिए सी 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 मतलब कॉमन कैटेगरी में आता है। तो फिर 2005 का कॉइन एक रुपया बुक में भी फोटो दिया गया है। बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद, नोएडा, ये चारों ही मिंट का कॉइन कॉमन कैटेगरी में आता है। लेकिन 2006 सिर्फ नोएडा मिंट से इशू किया गया था। ध्यान से देखिए दोस्तों, 2004 सिर्फ बॉम्बे मिंट से इशू किया गया था, 2005 बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद, नोएडा चारों मिंट से इशू किया गया था और 2006 सिर्फ नोएडा मिंट से इशू किया गया था। तो फिर 2004 और 2006 ये दोनों ही मिंट का कॉइन सिंगल, ये दोनों ही सिंगल मिंट का कॉइन है। 2004 सिर्फ बॉम्बे मिंट और 2006 सिर्फ नोएडा मिंट। और नोएडा मिंट का कॉइन आज की डेट में स्केयर कैटेगरी में आता है। एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में ट्वेंटी रुपीज़ और यूएनसी कंडीशन में फोर्टी रुपीज़। ये और 2004, 2005 और 2006, ये 2004, 2005, 2006 ये सब कॉइन सर्कुलेशन में इशू किया गया था। आज भी, आज की डेट में ये बॉम्बे, नोएडा 2004 बॉम्बे और 2006 नोएडा, ये दोनों ही कॉइन सर्कुलेशन में आज भी मिल जाता है। मेरे हाथ में जो कॉइन था वो 2004 बॉम्बे मिंट का कॉइन था और वो कॉइन मुझे सर्कुलेशन से ही मिला है। और भी कुछ 2004 का कॉइन मुझे मिला था लेकिन मैंने सेल कर दिया था। और दोस्तों एक और बात, अगर आपके पास 2004 के कॉइन है तो फिर उस कॉइन को आप संभाल के रखिए, क्योंकि आगे चल के इस कॉइन का प्राइस 2004 बॉम्बे मिंट कॉइन का प्राइस और भी बढ़ेगा। 2006 नोएडा मिंट का कॉइन थोड़ा धीरे बढ़ेगा, लेकिन 2004 बहुत ही जल्दी कीमत और भी आगे जाएगा। और आज की डेट में बुक में दिया गया है यूएनसी कंडीशन में थ्री हंड्रेड रुपीज़, लेकिन दोस्तों आज की डेट में 2004 एक रुपया क्रॉस कॉइन का यूएनसी कंडीशन में प्राइस चल रहा है फाइव हंड्रेड रुपीज़ से सिक्स हंड्रेड रुपीज़। जी हाँ दोस्तों, 2004 एक रुपया क्रॉस कॉइन का प्राइस कीमत बढ़ गया है। अभी पहले था थ्री हंड्रेड रुपीज़, लेकिन आज की डेट में 500 से 600 रुपीज़ 2004 एक रुपया क्रॉस कॉइन का प्राइस चल रहा है। दोस्तों कॉइन का प्राइस डिपेंड करता है मार्केट में उस कॉइन का डिमांड कितना है, और ये प्राइस जो है ये अपडेट होता रहता है, आगे पीछे होता रहता है। तो दोस्तों और थोड़ा सा अगर ध्यान देंगे तो सर्कुलेशन से दुकान में बाज़ार से आपको ये तीनों ही मिंट का तीनों ही कॉइन 2004, 2005 और 2006 आपको मिल सकता है। तो दोस्तों आज का ये वीडियो, आज का ये जानकारी आपको कैसा लगा कमेंट ज़रूर कीजिए। आप कमेंट करते हैं, लाइक करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, इससे मुझे और भी मोटिवेशन मिलता है। और दोस्तों आप मुझे मेल भी कर सकते हैं इस मेल आईडी पर contact at the rate numispage dot in. तो दोस्तों मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।